देखिए, इंग्लिश के साथ साथ अब जीके और Reasoning का भी प्रैक्टिस आपको कराया जाएगा। जैसा कि आप सभी ने बार बार कमेंट करके बोला था कि नहीं सर, वाई ग्रुप के लिए भी आप जीके वगैरह दीजिए, तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको जीके और कुछ Reasoning के भी क्वेश्चंस इस वीडियो में आपको बताए जाएंगे। ये सीरीज़ कंटिन्यू रहेगी यदि आपको ये अच्छा लगेगा। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो का, जिसका पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि एकमात्र भारतीय प्रधानमंत्री जिनके हस्ताक्षर करेंसी नोट पर पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऑप्शंस आपके सामने है। बहुत इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा, यानी कि मनमोहन सिंह। मनमोहन सिंह वित्त मंत्री भी रह चुके हैं, इसलिए उनके जो हस्ताक्षर हैं वो करेंसी नोट पर भी पाए जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक इंटरनेट डोमेन नेम में दर्शित डॉट कॉम में कॉम किसका सूचक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे कोई भी वेबसाइट होती है तो उसके लास्ट में आप देखते हैं कि डॉट कॉम रहता है, तो वहाँ पे जो कॉम है उसका क्या मतलब यहाँ पे पूछा गया है। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कॉमर्शियल, उसका मतलब क्या होता है, कॉमर्शियल। अगला क्वेश्चन है, यत्र नर्यस्तु पूज्यते रमन्ते तत्र देवता किस ग्रंथ से लिया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि मनुस्मृति। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत से आपके एग्जाम में मिलते हैं, जैसे कि ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, तो ये किस ग्रंथ से लिया गया है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए अगला जो क्वेश्चन है वो है कि मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने में कितना समय लगता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे याद रखेंगे इसको, ऑप्शन नंबर ए यानी कि पॉइंट एट सेकेंड एक बार धड़कने में लगता है। अगला जो क्वेश्चन है कि सिंधु सभ्यता से संबंधित सही जोड़ा है। देखिए सिंधु सभ्यता से भी आपके एग्जाम में जो हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछता है उसमें सिंधु सभ्यता का क्वेश्चन खास करके देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है वो सभी सही है, यानी कि विशाल अन्नागार हड़प्पा से संबंधित है, विशाल स्नानागार जो है कि मोहनजोदड़ो से, और बंदरगाह लोथल से संबंधित है, यानी कि सभी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएंगे, इसको आप लिख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है कि भारत में हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किस फसल पर पड़ा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर। हरित क्रांति जब भारत में लाई गई थी तो उसका सबसे अधिक प्रभाव पड़ा तो वो है गेहूं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा, गेहूं पर सबसे अधिक प्रभाव इसका पड़ा था। अगला क्वेश्चन है कि सबसे अधिक आयरन किसमें पाया जाता है। तो ऑप्शन आपके सामने हैं, अंडा, हरी पत्तेदार सब्जियां, दूध, सेब। जी हाँ, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि हरी पत्तेदार सब्जियों में सबसे अधिक आयरन पाया जाता है इन ऑप्शंस के अनुसार। अगला जो क्वेश्चन है कि पहाड़ी ढलानों पर उगाया जाता है, क्या उगाया जाता है, धान, गेहूं, गन्ना, चाय। ऑप्शन यहाँ पर कौन सा सही हो सकता है? जी हाँ, डी, यानी कि चाय। जो ढलान वाले जगह हैं, पहाड़ी हैं, वहाँ पर चाय उगाया जाता है। अगला है कि सर्वप्रथम पंचायती राज्य व्यवस्था की शुरुआत 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को जवाहरलाल नेहरू ने के नागौर जिले से किया था। तो देखिए अभी जो करंट अफेयर का भी एक क्वेश्चन बन रहा है इसी से संबंधित, यानी कि पंचायती राज्य से संबंधित, इसी दिन से एक और करंट अफेयर तैयार होगा आपका। पिछली बार कराया जाता है, हर साल इस दिन कुछ ना कुछ विशेष कराया जाता है, इसलिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में अपडेट रहता है, लगातार पूछा जाता है। तो ये राजस्थान के नागौर जिले में इसका शुरुआत किया गया था। किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने किया था। कब किया था? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किया था, राजस्थान के नागौर जिले से पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत। इसको याद रखेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो आपके सामने है, वो Reasoning से क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे सिक्स दिया हुआ है, फिर थर्टीन, फिर ट्वेंटी एट, फिर फिफ्टी नाइन, तो आगे क्या होगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं, आपके पास समय भी है, आप इसको कर सकते हैं। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, लॉजिक जो है यहाँ पे जब सिक्स का डबल करेंगे यानी छः दूना बारह होगा, उसमें एक जोड़ेंगे, बारह में एक जोड़ेंगे तो तेरह हो जाएगा। फिर तेरह का डबल करेंगे, तेरह का डबल करेंगे तो छब्बीस होगा, छब्बीस में दो जोड़ेंगे तो कितना होगा, अट्ठाईस होगा। फिर अट्ठाईस का जब डबल करेंगे तो कितना होगा, फिफ्टी सिक्स होगा। तो फिर फिफ्टी सिक्स में थ्री जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, फिफ्टी नाइन। अब फिफ्टी नाइन का जब डबल करेंगे तो कितना होगा, जी हाँ एक सौ अट्ठारह होगा। और एक सौ अट्ठारह में जब चार जोड़ेंगे तो एक सौ बाईस हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही है। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। ये क्या कर रहा है कि दो गुना करके एक जोड़ रहा है, फिर अगली बार दो जोड़ रहा है, फिर अगली बार तीन जोड़ रहा है, फिर फिर चार जोड़ रहा है। ऐसी सीरीज आगे रहेगी तो पाँच जुड़ता छः जुड़ता चला जाएगा। कंडीशन ये कि दो गुना करके एक बढ़ा के जोड़ना है। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। नहीं समझ होगा तो वीडियो पीछे करके फिर से देख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ये भी आपके सामने Reasoning से है। किसी कूट भाषा में रेडियो को A B C D E लिखा जाए और ब्रॉडकास्ट को F A E B C G B H I लिखा जाए तो उसी कूट भाषा में रेशियो को किस प्रकार से लिखा जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं। अब देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन में क्या करना होता है कि पहले तो देखा जाता है कि ये जो शब्द बन रहा है इसका सभी में सेम चीज़ें हैं कि नहीं। अब देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे जो आर है, आप देखिएगा जो आर यहाँ पर बनाया हुआ है, इस आर का जो संबंध है वो ए से है, यानी आर को ए कहा जा रहा है। और वही चीज़ इसमें भी मिलाएंगे कि यहाँ पे भी जो दूसरा नंबर पर आर देख सकते हैं और दूसरा नंबर पे ए, तो यहाँ पे भी आर को ए बनाया जा रहा है, यानी कि जो सेम चीज़ें हैं, जो इसका आर का सिंबल है वो ए है। तो कुछ उसी प्रकार से रेशियो जो उसको देखेंगे, आर का सिंबल क्या बनाया था, ए, आर का मतलब क्या होता है ए, तो जो ऑप्शन ए है इसमें तो ए नहीं है शुरू में, इसमें भी नहीं है, अब बी और सी में से कोई एक सही होगा। समझते चलिएगा, बहुत आसान है। अब देखिए जो आर है यहाँ पे इसको ए बना दिया, ठीक है, और ए को क्या बनाया है, ए को यहाँ पे देख सकते हैं बी बनाया गया है, ए को यहाँ पर भी बी बनाया गया है, तो ए को क्या करेंगे, बी बना देंगे, जबकि यहाँ पे आई बनाए हुए तो ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। बहुत ईजी क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको बेमेल चुनना है, यानी कि ये जो चार ऑप्शन है ये चारों में से तीन जो है एक प्रकार के होंगे और चौथा जो होगा वो अलग होगा। इसमें आप देखिए बहुत ही आसान है, देखते ही समझ में आ जाएगा। देखिए पहला आप देख सकते हैं कि थर्टी सिक्स सिक्सटी थ्री दिया हुआ है, फोर्टी सेवन सेवेंटी थ्री और fifty eight eighty five sixty nine ninety six. यहाँ पे देखिए सबसे जो अलग है वो ऑप्शन नंबर बी है, चूँकि यहाँ पे जो तीन और छः है उसको उल्टा करके लिखा है छः और तीन, यहाँ पे पाँच और आठ है फिर उल्टा करके लिखा है आठ और पाँच, छः और नौ, नौ और छः, जबकि यहाँ पे चार और सात है तो सात और चार होना चाहिए, जबकि सात और तीन है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए वाई ग्रुप के कैंडिडेट्स के लिए ये जो प्रैक्टिस है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे आपके माइंड का बहुत ही डेवलप होगा और आप एग्जाम में बेहतर कर पाएंगे। अगला जो क्वेश्चन है ये भी Reasoning से है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द रजिस्ट्रेशन शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो इतना आपको अक्षर दिख रहा है इनसे सम, इनसे मिला करके कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसके वर्ड्स नहीं बनाए जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला जो है R E S O R T, यहाँ पर देख सकते हैं आप R E S O R T, ये बनाया जा सकता है। अगला उसी प्रकार से है train, T R A I N, आप देख सकते हैं टी आर ए आई एन, ये तो भी बनाया जा सकता है। स्टेशन, स्टेशन जो है कि आप देख सकते हैं S T A T I O N, ये भी बनाया जा सकता है। तो डेफिनेटली ऑप्शन नंबर डी सही होगा। डी इसलिए सही होगा कि देखिए R E P E A T दिया हुआ है, तो जबकि पी इसमें है और इस वाले जो शब्द है इसमें पी आप नहीं कहीं भी पाएंगे, तो पी इसमें नहीं है तो ये शब्द नहीं बनाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। उम्मीद है हमें कि आपको ये प्रैक्टिस सेट समझ में आया होगा। इसी प्रकार से यदि आपको ये अच्छा लगेगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इसको लाइक करिएगा। आगे ही हम इसी प्रकार से अभी थोड़ी देर बाद आपको इंग्लिश की जो प्रैक्टिस सेट टॉप टेन क्वेश्चंस हैं वो हम आपको दे देंगे, आप उसको भी सॉल्व करिएगा। इसी प्रकार आपकी हेल्प करते रहेंगे। आप भी यदि हमसे जुड़ना चाहते हैं इंस्टाग्राम पे तो the Sudheer Pandey search करके वहाँ पे जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट स्टूडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।